हे अबरिबन वेल्कम बेक टो आपके अपने चैनल फ्याश्रेट पर सो आज की वीडियो बहुत ही खास और बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं बहुत ही प्यूटफुल स्ट्राइप प्रेंट कुरती इसके कुछ ऐसे कि आपकी लुक को इन्हांस करेंगे और साथ ही साथ आप इस तरह के उल्टी में कमफर्टेबल फिल भी करेंगे तो आज की वीडियो में आपको डिफेंट डिफेंट स्टाइल में स्टाइल प्रिंट वाले कुट्ती इसका आडियास देखने को मिलेंगी जिसे आप को काफि अदर पोपलर काफिया ट्रैनिंग में हैं इस तरह क्रेंट इस तरह के पर गुडियों के स्तरां प्रींट रग सकते हैं और सके साथ क्वाट्रास्टिन करत ने देखने हैं जो काफियाएं लीट बकु देता हैं प्लाजो सलवार आप चाहिए तो इस टाइब की और जिसमें comfortable रहती है वो इसके साथ bottom try कर सकती है हमारा मकसद आपको कुड़ती के design दिखाने का और pattern बताने का किस तरह आप उस पर naked design कर सकती है कौन सा sleeve design कर सकती है जिसके साथ इसके और भी अच्छी look काएगी कुड़ता किस type का बना सकते है state कुड़ती बना सकते है कुड़त print के कर बात करें इसमें आपको अलग अलग pattern देखने को मिल जाता है जैसे के small print stripe देखने को मिल जाती है थोड़ी broad और large size के भी आपको stripe इसमें देखने को मिल जाते है mix and match भी होती है काफी अच्छी choice होती है काफी अच्छी look भी देते हैं आप किसी भी टैप की कुरती चाहिए आप इसे western look दें चाहिए आप इसे traditional look दें आपको गाफी अच्छी look देते हैं आप चाहिए तो overall same भी रख सकते हैं आप printed bottom भी रख सकते हैं सो आज इस वीडियो मैं आपको कोई भी idea पसंद आया हो design अच्छा लगो जिसे आप आने वाई look के लिए ट्राय करने की सो अगे तो इस वीडियो को like करें हमारे चैनल को subscribe करें अपने friends अपनी family member के साथ ये वीडियो शेयर जरूर करें तांकि वह भी तेने अच्छे और इतने सुन्दर सुन्दर ideas को मिस ना करते हैं अगर आपके mind में कोई भी question है या फिर कोई भी suggestion है इस topic के regarding या फिर किसी और topic के वीडियो के साथ ऐसी latest fashion trend और update के साथ तब तक आप इस वीडियो को like and हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुर मत बूलना ताकि आप ऐसी latest fashion के साथ हमेशा update रख सके so thank for watching we will see you in next time thank you